इस समाचार के प्रायोजक हैं मोनिका बेकरी, दो बटा तीन Kranti Kripalani Nagar, Annapurna main road, Maharashtra bank के सामने, indore. इस news के प्रायोजक हैं दास बेकर्स, स्थान Shiv Shakti villa, plot number सत्यासी, स्कीम नंबर 103, दुकान नंबर दो, केशरबाग ब्रिज के पास, indore.
लोकसभा चुनाव नजदीक है, ऐसे में आचार संहिता के पहले indore के विकास कार्यों को लेकर मंगलवार को नगर निगम मुख्यालय पर करोड़ों रुपए के विकास कार्यों का भूमि पूजन मध्य प्रदेश के नगरीय प्रशासन मंत्री कैलाश विजयवर्गीय ने किया, जहां विजयवर्गीय ने तेईस दशमलव सात छह करोड़ के विकास कार्यों की indore वासियों को सौगात दी। इस अवसर पर कैबिनेट मंत्री तुलसी सिलावट, सांसद, महापौर सहित विधायकगण मौजूद रहे।
इस दौरान कैबिनेट मंत्री कैलाश विजयवर्गीय ने मंच से अपने ही अंदाज में संबोधित करते हुए हर बार की तरह यहां भी चुटकी ली और कहा कि 22 वर्षों के बाद मैं indore नगर निगम मुख्यालय में आया हूं और मुझे उद्घाटन किस चीज का करवा रहे हैं, वो है शव वाहन का। वहीं कैबिनेट मंत्री कैलाश विजयवर्गीय ने मंच से कहा कि महापौर पुष्यमित्र भार्गव जी बोल रहे थे कि मैं 22 वर्षों बाद नगर निगम मुख्यालय पर आया हूं, तो क्या हुआ, जब सभी काम इशारों से ही हो जाते हैं तो मेरे नगर निगम में आने की जरूरत क्या है। ये सुनते ही सदन में हंसी गूंज उठी। वहीं कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि नगर निगम और महापौर की टीम indore में बहुत अच्छा काम कर रही है और आज मंगलवार को कुछ अच्छे कामों का उद्घाटन मुझसे करवाया गया, जिसमें छह मोक्ष वाहन, पंडित दीनदयाल रसोई के पांच वाहन, जिनमें पांच रुपए में गरीब लोगों को भोजन उपलब्ध कराया जाएगा। विजयवर्गीय ने कहा कि भोजन की क्वालिटी भी बढ़िया है, जिसे हमने भी टेस्ट किया और करीब 80 कचरा वाहनों का शुभारंभ किया गया है। कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि indore नगर निगम ने जवाबदारी को निभाया है। वहीं दीनदयाल रसोई योजना वाहन को लेकर विजयवर्गीय ने कहा कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने इस योजना को महत्वाकांक्षी बनाकर नगर निगम को निर्देशित किया है। indore स्वच्छता में सात बार नंबर वन है और आगे भी नंबर वन है। इसके लिए अस्सी नए कचरा वाहनों का फीता काटकर उनके भी शुभारंभ किया गया। ये वाहन डोर टू डोर कचरा कलेक्ट करने का काम करेंगे। वहीं कैलाश विजयवर्गीय ने indore की जनता को भी धन्यवाद देते हुए कहा कि सुबह नगर निगम के वाहन में वो कचरा डालते हैं और ये प्रतिष्ठा कायम रहे, ये सभी की जवाबदारी है। वहीं कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि सौभाग्य से मुझे भी पार्टी ने इस विभाग का मंत्री बनाया है और मैं विश्वास दिलाता हूं कि indore की और नगर निगम के काम में कोई भी कमी नहीं आने दी जाएगी।
कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि हमने नगर निगम को चैलेंज दिया है कि जिसमें हम ट्रैफिक लाइट रोड कर दें और एक एक लाइन चिन्हित करके हम काम करेंगे ताकि indore का यातायात सुगम हो सके। कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि 14 मार्च को indore के विकास को लेकर एक महत्वपूर्ण बैठक बुलाई गई है ताकि भविष्य की प्लानिंग की जा सके। 25 साल के बाद शहर कैसा हो इसकी कल्पना इस बैठक में रखी जाएगी। वहीं सोमवार को केंद्र की मोदी सरकार के द्वारा सीएए के नोटिफिकेशन जारी करने पर बोले कि आज की तारीख में देश के अंदर हिंदू समाज जो विदेश में निवासरत है, जहां वो प्रताड़ित हो रहे हैं, उनके जाने के अलावा हमारे देश के अलावा कोई देश नहीं है। इसलिए हमारी जवाबदारी होती है कि उन लोगों को हम संरक्षण दें। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से पाकिस्तान में हिंदुओं के साथ अत्याचार हो रहा है, उनकी बेटियों को उठाकर ले जाते हैं। जब देश का विभाजन हुआ था तब पाकिस्तान में हिंदुओं का प्रतिशत 30% था, लेकिन आज 2 या 3% हिंदू बचे हैं और वो सब भारत आना चाहते हैं। ऐसे लोगों को जो धर्म की रक्षा के लिए भारत वापस आना चाहते हैं, उनके लिए इस नए कानून से मार्ग प्रशस्त होगा। कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि जब भारत पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो उस समय के तत्कालीन गृह मंत्री और प्रधानमंत्री ने कहा था कि विभाजन के बाद भी आप सभी के लिए भारत के दरवाजे खोले हैं, लेकिन इस कानून का पता नहीं था। ईडी गठबंधन विरोध कर रहा है। मैं समझता हूं कि ये सारी जवाबदारी है। सीएए नोटिफिकेशन पर कैबिनेट मंत्री कैलाश विजयवर्गीय ने देश के प्रधानमंत्री व गृह मंत्री को धन्यवाद दिया।